देश में कोरोना की डराने वाले आकड़े सामनी आ रहे हैं पिछले 24 घंटों में एक बार फिर 1,45,384 नए मामले सामनी आए हैं अब महाराश्ट्र पंजाब जैसे 8 राज्यों में हालत बेहत खराब हो गए सुरक्ते सवालों के बीच बड़ी खबर ये आ रही है कि यूपी के एक और शेहर में नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है बल्या में भी नाइट कर्फ्यू लगाने का फैसला लिया गया है बल्या की डियम अधिती सिंग ने नाइट कर्फ्यू लगा दिया है बल्या में राप 9 बज़े से सुभा 6 बज़े तक नाइट कर्फ्यू रहेगा कर्फ्यू के वक्त सिर्फ एमर्जेंसी सेवाई ही जारी रहेंगी ताजे आकडे और रिपोर्ट की माने तो यूपी में भी कोरोना भयावे होता ज़ा रहा है बीते 10 दिनों में 50 वीज़ी से ज्यादा नई मरीज आचके हैं लेकिन उत्तर मांगे प्रदेश में सवाल की अब कैसे रोके जाएंगे यहाला क्या थोड़ी सी साब्धानी दोगज की दूरी और मास्क जैसे मामूली साब्धानी का ध्यान रखकर हम इस संक्रमन से खुद को सुरक्षित नहीं रख पाएंगे कैसे महा मारे की दूरी लहर से खुद को बचा पाएंगे हम चर्चा करेंगे उससे पहले साचल बो पाँच अप्रेल एक लाख तीन हजार केस चे अप्रेल च्यानवे हजार के पार कोरोना के मामले साथ अप्रेल एक लाख पंद्रह हजार से अधिक संक्रमन के मामले आठ अप्रेल एक लाख चब्यस हजार के पार केस 9 अप्रेल 1,31,000 के पारकेस और अब आज यानि 10 अप्रेल 1,45,000 से अधीक मामले कुरोना के लगातार बढ़ते संक्रमण ने सरकार और प्रशासन के चेहरे पर चिंता की लकीरे खीच दी है कुरोना के दूसरी वेब शहर दर शहर काफी तेजी से अपने पाउं पसार रही लेकिन बीते तक्रीबन एक हफ़ते से बने इस हालात के बावजोड लोग साफधानी नहीं बरत रहे एक तरफ कुरोना के आखड़े डिर लाग के करीब पहुँच गए है तो वहीं दूसरी तरफ शहर दर शहर लापरवाही का नतीजा है कि लगातार कुरोना के आखड़ों पर ब्रेक नहीं लग रहा है कुरोना संक्रमन के मामले में बेहिसाब बढ़ोत्री के बीच वेक्सिनेशन अभियान भीचारी प्यम मोदी ने 11 से लेकर 14 अपरेल टक टीका उत्साव मनाने की बात कही है क्या हम 11 अपरेल से 14 अपरेल पूरे अपने राज में टीका उत्साव मना सकते हैं एक पुरा वातावन अप्रेट कर सकते हैं टिकाउसों का एक विशेश अभ्यान चलाकर हम जादा से जादा एलिजिबल लोगों को वैक्सिनेट करें जीरो वेस्टेज ताय करें हम जीरो वेस्टेज होगा लेकिन कई शेहरों में वैक्सिन के अभाव की समस्या भी खड़ी हो गई कोरोना महमारी के बीच वैक्सिन संजीवनी की तरह महमारी के खिलाफ लड़ाई में कारगर साबित हो रही थी आलम यहे के नड़ा के जिला अस्पताल में वैक्सिन ना होने से टीका करण का काम रोकना पड़ा जिस वजह से टीका करण कराने आये सेकड़ों लोग वापस लोट गए कानपूर में वैक्सिन की कमी से तस टीका करण केंदर पर हंगामा हो जिला प्रशासर ने केवल तीन केंडरों पर वेक्सिनेशन का फैसला लिया फतेहपूर में भी वेक्सिन की कमी की वजह से कई लोगों को बिना टीका के ही घर वापस लोटना पड़ा यहां स्वास्त विभाग ने भी वेक्सिनेशन की कमी की बात को स्विकारा उत्तराखंड के मसूरी में भी वैक्सिन की कमी के कारण लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ा वैक्सिन खत्म हो जाने की वजह से लोग बीना टीका कराई वापस लौट गए यूपी को 92.9 लाख वैक्सिन की डोज उपलब्त कराई गई थी इसमें 83.2-4 लाख वैक्सिन की डोज इस्तेमाल की गई है यूपी में फिलहाल 4.4 लाख वैक्सिन बची है लेकिन शाम तक 21 लाख वैक्सिन आने के उम्मीद है पेजिस तेजी से लोगों का टीका करण हो रहा है उसे महस दो-तीन दिम में ही वैक्सिन अभ्यान चलबाना संभव कुरूना के बढ़ते संक्रवन ने यूपी उत्राखन के कई शेहरों नाइट कर्फि लगा दिया लेकिन एक दरफ जहला परवाही के वजह से मामलों में इजाफा हो वहीं अब वैक्सिन की कमी ने नई समस्या खड़ी कर दिया बिरो रिकोर्ट एबीबी गंगा तो हालात बत से बत्तर हो रहे हैं और दिन बर दिन कोरोना का जो आकड़ा है वो बढ़ता जा रहा है इसी पर खास चर्चा करेंगे खास पैनल हमारे साथ जुड़ गया है जौक्टर स्वाती बाहिश्वरी इंटर्नल मेडिसन एक्सपर्ट हमारे साथ हैं इसके साथ इसाथ सुरेकांथ हैट रेस्पिरेटरी विभाग केज़ क्या ऐसा हो रहा है हम लगातार कोषिशी कर रहे हैं सरकार अब सक्त हो गही हैं उसकी बावजूध हम कुरोना को रोक नहीं पा रहे हैं उसकी बावजूध जो ग्राफ है वो तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है अवाज मिल रही है आपको डॉक्टर सूरेकान जी बिल्कुल देखिए सवाल ये है डॉक्टर सूरेकान जी कि ऐसा क्या वजह है क्या बदलाव हो रहा है क्या सेकंड वेब में बदलाव हुआ है कि अब इतनी कोशिशे की जा रही है सकती बढ़ गई है उसके बावजूद कोरोना रुक नहीं पा रहा है रफ्तार तीजी के साथ बढ़ रही है एक बहुत पुरानी कहावत है हिंदी में जिसको कहते आप पच्ताय होत का जब चड़ियां चुंगाई खेत देखे एक ये ट्राइंगल है कोविट का एक तरफ इस ट्राइंगल में फिल्म बाले अलाव ट्रेंगल की बात नहीं कर रहा है इस ट्राइंगल की बात कर रहा हूं कि एक ट्राइंगल में एक तरफ कोविट वाइरस है दूसरे एंगल पर वैक्सीन है और तीसरे पर होस्ट यानि हम सब लोग है तो कोविट जो कर रहा था वो तो सालवर से कर रहा था उस ने कली थोड़ बहुत अपना रूप बदला है इसको केसे रहा है मुट्याद हो गया चैंज हो गया तो होस्ट भीहवियर हमारा बिल्कुल खराब हो गया 2021 में क्योंकि हम ओवर कॉंफिडेंस हो गए प्रत्वीरा चौहान भी इतियास में बहुत ओवर कॉंफिडेंट थे क्या हुआ सोले भार जीते सत्री भार मौमद गोरी नहरा दिया और उसके बाद देश खतम हो गया यही हुआ सौ साल पहले भी हम इस्पैनिश फ्लू की हिस्ची देखें तो पहला नहीं दूसरे तीसरे चौथे चरण में ज्यादा डैथ होई ती इस्पैनिश फ्लू में और टोटल पां जब वेस्टन वर्ल्ड में दूसरी तीसरी वेव आनी हो गई तो हम चौले सब्सक्राइब मेरे पास दूसरी तीसरी वेव नहीं आएगी क्योंकि वैक्सीन भी हमारे पास आ गई यह अलग बात है कि हम लगवा नहीं रहते पहला टार्गे था हमारा थीन करोड का लगवान कि वो भी हमने नहीं सही दिखाई जी उसमें ज्यादा इंट्रेस नहीं लिया वैक्सीन आ गई है तो लगता आने से ही सब कुछ कटम हो जाएगा वो सीरम इस्टिटूट ऑफ हिनिया के इंडिया के स्चोर में रखी रही वैक्सीन और वहीं से जो है वो हर्ड इमुनिटी कि इंडुस्तान में हमने ऐसा सोचा तो हमीं जिम्मेदार है इसके लिए और कोई दूसरा जिम्मेदार नहीं है यह कोरोना वैसा दुश्मन है जो वापस जा रहा था उसको बकाईदा हमने प्रेम पत्र लिखा इंविटेशन लेटर लिखा कि अभी हमारे बच्चे की समली नहीं समल रहा है डॉक्टर स्वाती देखिए जैसा कि डॉक्टर सूरेकान जी ने कहा एक और लोगों के बीच में लापरवाही देखने को मिल रही है उन लोगों में जिनको पहले कोरोना हो चुका है वो इस सेकंड वेव में पूरी तरीके से निश्चन्थ हैं और प अच्छा प्रशन है और खासत दोर से जिन लोगों को को चुका था उनने लगा कि अब हम कोरोना के बारे में सब कुछ जानते हैं और उनने लगा कि अब हमें कोरोना दुबारा नहीं हो सकता क्योंकि हमारे शरीर में एंटिबॉडिज हैं लेकिन अब जिस तरह कि हम साफत सामने लोगों को आते देख रहे हैं कि हम दुबारा संकरमन होते देख रहे हैं और ICMR ने भी स्टडी निकालिया इसके उपर कि दुबारा संकरमन हो सकता है तो एंटिबॉडिज जादा समय के लिए शरीर में नहीं टिकती हैं नए स्ट्रेंज भी हैं जो कि हमारे इम्यून नहीं हो सकता चाहे आपने वैक्सीन की पहली डोज लगवाली है चाहे आपको कोरोना हो चुका है पहले हर सिती में हमें ये बिल्कुल ही ध्यान रखना है कि कोरोना कभी भी और कहीं से भी हो सकता है और अब जो आप ये उच्छाल देख रहे हैं केसे में प्राची जी ये कुछ दिन पीछे के होते हैं क्योंकि किसी भी व्यक्ति को लक्षन आने में कुछ दिन लगते हैं 14 दिन का इसका इंक्यूबेशन पीरिड है उसके बाद भी आप कुछ दो तीन दिन इलाज करते हैं अपने आप फिर आप टेस्ट कराते हैं फिर उसके एक दो दिन में रिप चेन रियक्शन पढ़ते थे कि एक के बाद दो दो के बाद चार और यहां तो मल्टिप्रिकेशन जो है वो बुलकुल ही अलग लेवल पर है कुछ अलग ही इसकी पूरी स्थिती चलती है तो ऐसे में अब आप देख रहे हैं कि वो बं जो है जहां से भी फटना शुरू हुआ अब फटफटके अलग-अलग राज्यों तक पहुँच गया है और सब जगे जो है वो आग की तरह दीरे-दीरे पहल रहा है इसलिए सभी राज्यों को मजबूरन ये कदम उठाने पड़ रहे कि कही नाइट कर्फ्यू देख रहे हैं आप कही वीकेंड लॉकडाउन देख आज की तारीक में लगे क्योंकि सभी ने आर्थिक मार सही है और हर कोई उसक्ष्ट को उस मांसिक पीडा को समझता है जिसलिए मुझे लगता है कि अगर अभी भी हम सचेत हो जाए अभी भी हम समझ जाए और अब देखे बच्चे और जो यंग लोग है वो भी इसमें पॉजिटिव रिपोर्ट देखी है तो लोगों को समझना बहुत जादा जरूरी है कि बच्चे और ऐसा वर्ग और हम बच्चों को लेकर के भी बहुत लापरवा हो चुके हैं बच्चों को लेकर लोग चुटियों पे गए बहार गूने के लिए लिए लोग अब अच्छ हैं और रमजान भी अब आ रहे हैं ऐसे में क्या कुछ सावधानी बरतने की जरूरत है और जो आम जनता है उनसे आप क्या कुछ अपील करना चाहेंगी क्योंकि आप समात सेवियं लोगों के बीच में जाती हैं सुरू बरू होती हैं कि वो कैसे अपना ख्याल रखें करकर आए थे तो इतना सामान निवातावरान हो गया था कि सब लोग अपनी लाइफ में जो थे वह आपस आ गए और सबने सोचा कि बस अब करोना भाग गया है और बजारों में भीड़े लगी धूमधाम से शादियां होने लगी और जितने भी सामाजी कारिक्रम थे वह ब करोना की दूसरी जो जो लहर आ गई है तो हमने जो था वह मुझे मतलब एक दुख हो रहा है कि हमने विदेशों से सबख नहीं सीथा कि विदेशों में देखे जानवरी और फैबुरी में दूसरी लहर आ गई थी लेकिन हमने इसको माइं नीकिया हमें लगा कि हम आपस गये हैं और आप हमारे देश में करोना की लहर नहीं आएगी यह वैक्सिन तो बनी चुका है अब हम उसको लगवाएंगे और हम ठीक हो जाएंगे लेकिन देखिए आप क्या हो रहा है अभी हम लग उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश में कितना इफेक्ट सब्सक्राइब है कि 30% केसे जो है वो इससे हम लखनों से निकल करके आ रहे हैं आप उसके अबादवारा नसी है प्रयाग राज है कानपूर है तिक से चौर्थे नंबर पर आता है लेकिन जो कहीं न कहीं देखिए जो है जो आटी पीसिया जो टेस्ट है उसकी रेटिंग स गबरा रहे हैं और जैसे अभी हम लोग बात कर रहे थे मैं अभी नीजी चैनल देखिए उस पर दिखाया जा रहा था कि यूपी में जो सरकारी हस्पताल है वहां पर आटी पीसियार टेस्ट के 600 रुपए लिए जा रहे हैं जहां पर अभी हमारे प्रदेश की मुख्य मंत अभी को अपने प्रदेश का खयाल नहीं आ रहा है कि यहां पर जो है वो 600 रुपए जो है वो आटी टेस्यार टेस्का लिया जा रहा है तो एक गरीब आदमी कैसे देने पाई जिसका रिकर संकरमर देके फैल रहा है अगर आप प्राइबिट हॉस्पिटल में अगर आपको कोविट है आप अपनी वहां पर एडमिट होना चाह रहे हैं आपको दो लाग रुपए पहले से जमा करने पड़ेंगे यह यह बात है कि लोगों के अंदर डर बैट रहा है लो अब यसे अभी आपने में से कुछा कि रमजान आ रहा है नौरात्रे आ तो मैं आपके चैनल क माधियां च influen जोंगी कि Plez इस बीमारी के घंभीता को समझीं कि यह जो आक्रें यह जर्गे नहीं है कर आए स्का विफार्क किया हमने उससे अच्छा फाइदा लिया लेकिन ऐस बार ऐसा क्या हो रहाए कि जो हर्ड इम्टिक है वो काम नहीं कर पा रही है उसका किभी फाइदा नहीं मिल पारा फारा रहा है और तीजी के साथ संक्रमेंट फैल रहा है देखे हर्ड इम्यूनिटी एक लेवल तक ही काम कर पाएगी क्योंकि अभी हम वेक्सिनेशन उतने जादा लोगों को नहीं दे पाए थे कि हर्ड इम्यूनिटी पूरी तरह से आ जाया और वहीं आप देखें तो सितंबर में भारत में 97,000 के आसपास मामले पहुंचे और उसक के चिलिए कि उनमें अब antibodies नहीं हैं तो अब वो लोग दुबारा संक्रमित हो सकते हैं इसलिए जो हमारा herd immunity का concept है वो इतना जादा conceptualized नहीं हो पाया क्योंकि जो लोग स्वभाविक तोर से संक्रमित हुए थे उनकी antibodies खतम हो गई और vaccination अगर आज आप देखें तो हम 2 doses केवल सवा सो करोर लोगों तक ही पहुचा पाई है अभी जिसकी वज़े से केवल एक प्रतिशत जनता भारत की इस वक्त आप मान सकते हैं कि उनमें इतनी antibodies हैं कि वो herd immunity को contribute कर रहे होंगी तो ऐसी सिती में और जब नए strains आ जाते हैं खास तोर से जो कि हमारे immune system को bypass करना जानते हैं तो ऐसी सिती में हमारे पस यही एक विकर्प रह जाता है कि हम खुद मास लगाएं, social distancing का ध्यान करें, भीड़भार के इलाके में ना जाएं क्योंकि जितना जादा हम खुद को expose करेंगे, उतना संक्रमन हम अपने घर ले करके आएंगे, अपने परिवार में ले करके आएं क्योंकि जो अब strains भारत में इस वक्त घूम रहे हैं, वो बहुत जादा तेजी से एक से दूसरे में फैल रहे हैं, इसी वज़े से आपने संक्रमन में इतना जादा उच्छाल देखा और ना प्रिवल भारत, देखे, UK, US, बड़े-बड़े ऐसे देश जहां strains फैल रहे हैं परिवार को भी सुरक्षित रहे हैं परिवार को भी सुरक्षित रहे हैं